दोस्तों, हाल ही में honey Singh ने इस बात का खुलासा किया है कि वो जब डिप्रेशन के दौर से गुजर रहे थे तब किसने उनकी खैर खबर ली, या यूँ कहिए कि उनके बुरे दौर में किसने उनकी हेल्प की। उन्होंने कहा, अक्षय पाजी का कॉल आता था, वो फॉलोअप करते थे, दीपिका मेरे डॉक्टर से बात करती थी, वो खैर खबर लेती थी और शाहरुख भाई के यहाँ से रोज़ कॉल आता था। इनफैक्ट जब शाहरुख भाई कॉल करते थे तब मैं उस कंडीशन में नहीं होता था कि मैं बात करता, पर वो रोज़ कॉल करते थे और मेरी फैमिली से बात करके मेरी खैर खबर लेते थे। आखिर honey Singh को हुआ क्या था, आइए देखते हैं। Popular rapper yo yo honey Singh अब 35 इयर्स के हो चुके हैं। बता दें कि honey Singh एक डेंजर बीमारी से फाइट कर चुके हैं जिसका नाम बायपोलर डिसऑर्डर है। उन्होंने बताया, ये बीमारी बहुत खतरनाक है और ठीक होने में काफ़ी समय लगा। उस दौरान चार डॉक्टर्स चेंज हुए, मेडिसिन्स मुझ पर काम नहीं कर रही थी और मेरे साथ बहुत अजीब चीज़ें हो रही थी। बिल्कुल ज़िंदगी से बेजार हो चुका था और मैंने हर दिन रात मरने की दुआ की है। वो आगे कहते हैं कि ये बहुत ख़तरनाक है और किसी के साथ ऐसा ना हो, दुश्मन के साथ भी नहीं। उन्होंने इस बीमारी को कोविड नाइन्टीन से कंपेयर करते हुए कहा कि वो तो एक सर्दी ज़ुकाम था, पर मुझे तो मेंटल हेल्थ का कोविड नाइन्टीन हुआ था। इसीलिए दोस्तों, ज़िंदगी एक नायाब चीज़ है और उसे उसी तरह ट्रीट किया जाए। दोस्तों, अपना बहुत सारा ख्याल रखें और हंसते मुस्कुराते रहिए। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Till then take care, bye bye.